आज हम आपको रूठे हुए व्यक्ति को वापस बुलाने व वश में करने के सात्विक totke के बारे में बताएंगे। मतलब यदि आपकी पत्नी आपसे रूठकर मायके में जाकर बैठ गई है या आपके पति आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ रहते हैं और लड़ाई झगड़ा करते रहते हैं या घर छोड़कर चले गए हैं या आपका बेटा या बेटी नाराज़ होकर घर छोड़कर चले गए हैं या कोई अन्य प्रेमी प्रेमिका आपको छोड़कर कहीं आपसे दूर चले गए हैं, तो इस totke को करके आप रूठे हुए उस व्यक्ति को आसानी से अपने पास बुला सकते हैं। यह रूठे हुए व्यक्ति को अपने पास बुलाने का चमत्कारी व सबसे आसान पावरफुल totka है। इस उपाय को कोई भी स्त्री या पुरुष कर सकता है। सबसे पहले आपको भोजपत्र या सफ़ेद कागज़ की 101 पर्ची तैयार करनी है और उसके ऊपर लाल स्याही से यह यंत्र बना लेना है। फिर यंत्र के नीचे उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। ध्यान से देखिए इस यंत्र को, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और यंत्र के नीचे उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं। जैसे उसका नाम मोहित है तो हमने पहले से ही उसका नाम लिखा हुआ है, तो आपको इसी प्रकार यंत्र के नीचे नाम लिखना है। और दोस्तों, हम फिर कह रहे हैं यह बहुत ही पावरफुल totka है, इसका गलत उपयोग बिल्कुल न करें। और 101 पर्ची पर यह यंत्र बनाने के बाद यह यंत्र अपने आप सिद्ध हो जाएगा, अपने आप सिद्ध हो जाएगा। 101 पर्ची को लेकर बहते हुए जल या नदी के किनारे जाना है और अपने इष्ट देव का ध्यान करके और व्यक्ति को पुकारना है, व्यक्ति का नाम लेना है। जैसे हमने बोला था मोहित उसका नाम, तो आपको बोलना है मोहित अब तुम मेरे पास चले आओ, और ऐसा बोलकर एक पर्ची को नदी में डाल देना है। फिर बोलना है मोहित मेरे पास चले आओ, फिर दूसरी पर्ची को पानी में प्रवाहित कर देना है। ऐसा आपको 101 बार करना है, मतलब आपको 101 पर्ची एक एक करके उस पानी में प्रवाहित कर देनी है। फिर आप देखेंगे ऐसा करने के बाद कुछ ही दिनों में वह व्यक्ति आपके बिना रह नहीं पाएगा। उसके मन में एक ऐसी तड़प उठेगी कि वह व्यक्ति आपके पास चला आएगा।